इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं दोस्तों, जहां पर एक एक करके चलेंगे तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में दोस्तों बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन और Rahul Gandhi के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा हैशटैग वी सपोर्ट इंडिया। पहली बड़ी खबर बताते चलें, अब बीजेपी के बड़े बड़े दिग्गज नेता जाएंगे जेल। बीजेपी टिकट घोटाला मामला, कर्नाटक की पुलिस ने 800 पेज की चार्जशीट पेश कर दी है। घपले में पार्टी के शीर्ष नेतृत्व पर भी यहां पर कई गंभीर आरोप। खबर बताते चलें, कर्नाटक पुलिस ने सनसनीखेज बीजेपी के विधायक टिकट घोटाले में हिंदू कार्यकर्ता चैत्र कुंडपुरा, संत अभिनव हलसरी और अन्य सहित नौ आरोपियों के खिलाफ अदालत में 800 पन्नों की चार्जशीट दाखिल कर दी है। बताते चलें, सूत्रों ने बताया है कि सेंट्रल सिटी क्राइम ब्रांच ने प्रथम अतिरिक्त मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट को आरोप पत्र सौंपा है। सभी आरोपी फिलहाल बेंगलुरु की एक सेंट्रल जेल में यहां पर बंद हैं। दरअसल दोस्तों बताते चले, यह घोटाला तब सामने निकल के आया जब उद्योगपति गोविंद बाबू पुजारी ने यहां पर पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई और आरोप लगाया कि उनसे यहां पर पांच करोड़ रुपए की धोखाधड़ी की गई है भाजपा का टिकट दिलाने के नाम पर। इसमें कई दिग्गज नेता यहां पर शामिल हैं जो टिकट बेचने का खेल खेलते हैं। ये यहां पर पूरा मामला है दोस्तों। अब कांग्रेस की सरकार ने एक्शन लेना शुरू कर दिया है। 800 पेज की चार्जशीट दाखिल की है कोर्ट के अंदर। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। पीएम मोदी की डिग्री विवाद ने एक बार फिर से तूल पकड़ लिया है। पहले दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल और सांसद संजय सिंह लगातार यहां पर मांग करते थे कि पीएम मोदी को अपनी डिग्री सार्वजनिक करनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं किया जा रहा था। अब तो यहां पर प्रियंका गांधी ने भी कुछ ऐसी ही मांग सामने रख दी है। जी हां दोस्तों, प्रियंका गांधी ने मध्य प्रदेश की चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कहा है कि अगर 70 साल में कांग्रेस पार्टी ने कुछ नहीं किया है तो मोदी जी स्कूल कैसे पढ़ने गए। प्रियंका गांधी ने यह सवाल खड़ा किया और इसके साथ ही प्रियंका गांधी ने कहा है कि मुझे नहीं मालूम मोदी जी कॉलेज पढ़ने गए या नहीं, लेकिन यहाँ पर उन्होंने जो एंटायर पॉलिटिकल साइंस की डिग्री प्राप्त की है उसका सर्टिफिकेट सभी को दिखाना चाहिए। देश की जनता को हक है कि पीएम का सर्टिफिकेट देखे। ये यहाँ पर प्रियंका गांधी ने चुनावी रैली को संबोधित करते हुए बातें कही है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर मुद्दा काफी गरमाया हुआ है। कई लोग यहाँ पर पीएम मोदी के समर्थन में उतर आए हैं, तो वहीं कई लोग मांग कर रहे हैं कि प्रियंका गांधी ने बिल्कुल ही सही कहा और पीएम मोदी को अपनी डिग्री दिखानी चाहिए। दोस्तों आप लोगों की क्या कुछ राय है, क्या पीएम मोदी को अपनी डिग्री देश की जनता के सामने सार्वजनिक करनी चाहिए?
या नहीं? आप लोग भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में हाँ या ना में ज़रूर बताइएगा। एक और बड़ी खबर बताते चलें। आम आदमी पार्टी के नेता मनीष सिसोदिया को बेल नहीं मिलने पर सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जस्टिस मदन बी लोकुर ने उठाए हैं सवाल और ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर घेरा है बीजेपी को। इस वक्त की बेहद बड़ी और चौंकाने वाली खबर सामने निकल के आ रही है। फर्जी आरोप में तो पहले गिरफ्तारी होती है, फिर जाँच का दिखावा किया जाता है और फिर अधूरी चार्जशीट। इधर आरोपी महीनों जेल में रहता है और अगर आरोपी बीजेपी ज्वाइन कर ले तो सब आरोप खुद ब खुद खत्म हो जाते हैं। और वहीं आप लोगों को बताते चलें, इसके साथ ही पूर्व जस्टिस मदन बी लोकुर ने आगे कहा है कि ऐसा मालूम पड़ता है कि अदालतें जमानत को स्वीकार या अस्वीकार करने के बुनियादी सिद्धांतों को भूल चुकी हैं। इसके साथ ही मदन बी लोकुर ने आगे कहा है कि यहाँ पर कोर्ट इस बात पर भी अब गौर नहीं करता है कि कोई मामला राजनीतिक प्रतिशोध के लिए दर्ज किया गया है, उसकी जांच आखिर क्यों नहीं हो रही है, इतनी देर क्यों हो रही है, आरोपी महीनों तक जेल में रहता है, ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के जज मदन बी लोकुर की तरफ से बड़ा बयान आया है। अगर आप लोग भी उनके बयान से सहमत हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। एक और बड़ी खबर बताते चलें। बड़ी खबर दोस्तों सामने निकल के आ रही है। आगामी संसद सत्र में मोदी सरकार कुछ बड़ा करने की तैयारी में नजर आ रही है। संसद का शीतकालीन सत्र दिसंबर के दूसरे सप्ताह में शुरू होने की उम्मीद है। कई बड़े विधेयक यहां पर पेश हो सकते हैं। संसद का शीतकालीन सत्र दिसंबर के दूसरे सप्ताह में शुरू हो सकता है। बताया जा रहा है कि यह क्रिसमस से पहले समाप्त हो सकता है। सूत्रों के मुताबिक सत्र 3 दिसंबर को पांच राज्यों में वोटों की गिनती के कुछ दिनों बाद शुरू हो सकता है। आईपीसी, सीआरपीसी और साक्ष्य अधिनियम की जगह लेने वाले तीन प्रमुख विधेयकों पर सत्र के दौरान विचार किया जा सकता है। गृह मामलों की स्थायी समिति ने हाल ही में तीन रिपोर्टों को यहां पर अपनाया था। और वहीं आप लोगों को बताते चलें, संसद में लंबित एक अन्य प्रमुख विधेयक मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति से जुड़ा है। मानसून सत्र में पेश किए गए इस प्रस्ताव को सरकार ने विपक्ष और पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्तों के विरोध के बीच में संसद के विशेष सत्र में पारित करने पर जोर नहीं दिया, लेकिन अब खबर आ रही है कि इस विधेयक को भी पास करवा सकती है मोदी सरकार। और फिर CJI उस कमेटी से बाहर हो जाएंगे जो कमेटी यहां पर चुनाव आयुक्तों और मुख्य चुनाव आयुक्तों का चयन करती है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर बताते चलें।
भाजपा अक्सर विकास की बात करती है तो आइए जानते हैं कि भाजपा का विकास मॉडल क्या है। जब तक भाजपा सत्ता में है तब तक सरकारी संपत्तियों की बिक्री होती रहेगी, युवा रोजगार के लिए लगातार भटकते रहेंगे और वहीं धर्म के नाम पर लोगों को बांटा जाता रहेगा जब तक भाजपा सत्ता में है, और किसान यूं ही अधिकारों के लिए भटकते रहेंगे जब तक भाजपा सत्ता में है। ये यहाँ पर देख सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी ने जबरदस्त तरीके से भाजपा को घेरा है और कहा है कि सारी समस्याओं की जड़ भाजपा ही है, इसीलिए जनता को सत्ता से यहाँ पर भाजपा को हटाना चाहिए ताकि किसानों के अच्छे दिन आ सकें, सरकारी संपत्तियों की बिक्रियों को रोका जा सके और युवाओं को रोजगार मिल सके, इसलिए भाजपा को सत्ता से हटाना ही होगा। ये यहाँ पर कांग्रेस पार्टी ने हुंकार भरी है। दोस्तों, क्या आप लोग कांग्रेस पार्टी की तमाम बातों से सहमत हैं या फिर नहीं? अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में अपनी महत्वपूर्ण राय जरूर लिखिएगा, हाँ या ना में। एक और बड़ी खबर आ रही है, जान लेते हैं। इस समय की एक बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। एक बार फिर से चुनावी रैली में पीएम मोदी का झूठ पकड़ा गया है। पूरा मामला आप लोगों को बताते चलें क्या कुछ है। नेता विपक्ष अधीर रंजन चौधरी ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को लिखित शिकायत दी कि सीआईसी की नियुक्ति में उन्हें बुलाया ही नहीं गया और वहीं उधर मोदी जी भाषण दे रहे थे कि कांग्रेस ने उन्हें भेजा ही नहीं है। दुनिया ने गिना था कि ट्रंप ने चार साल में बीस हजार झूठ बोले, लेकिन साहब के झूठ तो कोई गिन भी नहीं पाएगा। ये यहाँ पर देख सकते हैं कि एक बार फिर से चुनावी रैली में साहब ने यहाँ पर झूठ बोला है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर उनको जम करके किया जा रहा है ट्रोल। तो वहीं दोस्तों एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। टीएमसी की सांसद महुआ मोइत्रा की बढ़ेंगी मुश्किलें, एथिक्स कमेटी ने की है सांसदी खत्म करने की सिफारिश। बड़ी खबर आ रही है, बताते चलें कैश फॉर क्वेरी मामले में तृणमूल कांग्रेस की सांसद महुआ मोइत्रा की मुश्किलें थमने का नाम नहीं ले रही हैं। अब सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि लोकसभा की एथिक्स समिति ने महुआ मोइत्रा को संसद से निष्कासित करने की सिफारिश कर दी है। बताते चलें आप लोगों को यहाँ पर, इससे पहले बीजेपी के सांसद निशिकांत दुबे ने दावा किया कि पूरे मामले में सीबीआई जांच के आदेश दे दिए गए हैं। ऐसा दावा यहां पर बीजेपी के सांसद निशिकांत दुबे ने किया है। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।